सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
तब मैं निवेदन कर रहा हूँ, ज्योतिष शास्त्र, साहित्य शास्त्र, वेद, नीति शास्त्र तथा कर्मकांड के महाविद्वान श्री रणवीर केंद्रीय संस्कृत महाविद्यालय से प्राचार्य के पद से सेवानिवृत्त वर्तमान श्री माता वैष्णो देवी गुरुकुल के निर्देशक परम आदरणीय परम पूज्य गुरुजी डॉक्टर विश्वमूर्ति शास्त्री जी से मैं निवेदन करता हूं कि आज बसंत नवरात्र के छठे नवरात्र के अवसर पर माँ भगवती का जो छठा रूप है माँ कात्यायनी देवी का, उसका महत्व बतलाते हुए अपने आशीर्वचनों द्वारा भक्तजनों को आप्यायित करें। परम श्रद्धेय प्रातः स्मरणीय गुरु जी।
आरुह्य श्वेतहंसैर्भ्रमति च गगने दक्षिणे चाक्षसूत्रं वामे हस्ते च दिव्यं वरकनकमयं पुस्तकं ज्ञानगम्यं स्वां वीणां वादयन्ति निजकरकमलैः शास्त्रविज्ञानशब्दैः क्रीडन्ति दिव्यरूपा करकमलधरा भारती सुप्रसन्ना। समादरणीय यज्ञ के प्रधान जी मान तथा यहाँ के प्रशासक श्री नरेश कुमार शर्मा जी सपत्नीक, सभी विद्वजन, श्राइन बोर्ड के सभी अधिकारीगण, भारतवर्ष के विविध प्रांतों से आए हुए सभी भक्तजन, आज छठे नवरात्र के अवसर पर इस सिद्ध पीठ पर भगवती मां वैष्णो के दरबार में आप सबका अभिनंदन एवं स्वागत। जैसे कि आपको बताया जा चुका है कि आज छठा नवरात्र है और भगवती मां के जो विविध रूप हैं और विशेष रूप से जो नौ रूप हैं, नौ रूपों में छठे रूप के दर्शन कर रहे हैं जिनका नाम है कात्यायनी। इनको कात्यायनी क्यों कहते हैं? कात्यायनी इनका नाम क्यों पड़ा?
एक कत नामक के ऋषि हुए, उन्हीं के वंश में एक कात्य नामक के महर्षि हुए। कात्य महर्षि के वंश में ही कात्यायन नामक के ऋषि हुए। उन्होंने पराम्बा की, भगवती वैष्णवी की बहुत बड़ी भारी तपस्या की, बड़ी कठिन तपस्या की थी। और उस तपस्या के फलस्वरूप वो चाहते थे कि मेरे घर पुत्री के रूप में माँ जो है वो जन्म ले। माँ ने ये उनकी अभिलाषा स्वीकार कर ली थी। कुछ समय के बाद महिषासुर राक्षस जो है उसका आतंक बढ़ा और जनता को प्रताड़ित करने लगा, पीड़ित करने लगा, दुखी करने लगा। इस पर ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने अपने तेज पुंज से एक दिव्य देवी का उद्भव किया, उसका निर्माण किया और उसी देवी की पूजा कात्यायन ऋषि ने की। इस कारण से इसको कात्यायनी कहते हैं। एक दूसरे कथानक के अनुसार इस प्रकार कहा जाता है ऐतिहासिक दृष्टि से कि चैत्र महीने की, आश्विन महीने की कृष्ण चतुर्दशी को भगवती ने कात्यायन के घर जन्म ग्रहण किया और शुक्ल सप्तमी, अष्टमी और नवमी अर्थात नवरात्र में सप्तमी, अष्टमी और नवमी इन तीन दिन उनका पूजन किया और दशमी को महिषासुर का वध किया, उसका संहार किया। यह भगवती का कात्यायनी नाम होने का इसका अभिप्राय या इसका अर्थ। भगवती मां आज के दिन जो भक्तजन प्रतिदिन लगातार इसकी आराधना कर रहे हैं, उपासना कर रहे हैं, तो जैसे जैसे उनकी भक्ति दृढ़ होती जा रही है, परिपुष्ट होती जा रही है और भक्तजन अपना सर्वस्व जो है वो भगवती के आगे समर्पित कर देते हैं। भगवती प्रसन्न होकर के उनको दर्शन देती है और यदि कोई किसी प्रकार की उपासना में कोई कमी हो तो आज से दर्शन देने के संकेत उनको प्राप्त होने लग पड़ते हैं। यही देवी हैं जिनका ब्रज की गोपियों ने भगवान कृष्ण को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए जमुना के किनारे पर इन्हीं की आराधना की थी।
इस प्रकार भगवती का यह रूप, भगवती का यह दिव्य रूप आप सबका कल्याण करें। अपने शोक, संतापों और तथा पापों को दूर करने के लिए इससे अधिक हमारा और कहीं कोई बात नहीं। इसलिए अपने शोक, संताप और पापों को दूर करने के लिए प्रार्थना करें और भगवती से प्रार्थना करें कि पूरे विश्व का कल्याण हो, हम सबका कल्याण हो, हम सबके परिवारों का कल्याण हो। और कात्यायनी आप सबकी मनोकामनाओं को पूर्ण करे। कल मैं यज्ञ पर कुछ कह रहा था, समय अधिक होने के कारण से मैंने उस बात को बीच में से थोड़ा छोड़ दिया था, लेकिन उस बात को मैं थोड़ा आपसे कहूँगा कि श्रौत और स्मार्त जो यज्ञ होते हैं उनके अलग अलग स्वरूप हैं। और जो स्मार्त यज्ञों में ये कहा गया है कि अध्ययनम ब्रह्म यज्ञ, पितृयज्ञस्य तर्पणम, दैवो होमो बलिर्होतो नृयज्ञो तिथि पूजनम। एक तो वैदिक यज्ञ जो है जो जहाँ पर कर रहे हैं, या महाविष्णु, महा, अति महाविष्णु, रुद्र यज्ञ इत्यादि यज्ञ होते हैं। और ये संसार के कल्याण के लिए, लोगों के कल्याण के लिए और कई प्रकार के अरिष्टों को, इतियों को दूर करने के लिए होते हैं। और ये यज्ञ श्राइन बोर्ड के माध्यम से जो किया जा रहा है, ये पूरे विश्व के लिए किया जा रहा है। पूरे विश्व के लोगों की सद्भावनाओं को एक एक दूसरे के साथ सद्भावना के लिए, परस्पर मैत्री संवर्धन के लिए किया जा रहा है। सबके कष्ट जो है वो दुख दूर हों और ग्रहजन्य या और किसी प्रकार से कोई बाधाएं यदि विश्व में आए तो उन सब प्रकार की बाधाओं को भगवती वैष्णवी दूर करे अपने यज्ञों के माध्यम से। हम यहाँ पर जो जिन मंत्रों का प्रयोग करते हैं वो सभी मंत्र आप सबका, अर्थात पूरे विश्व में रहने वाले जो लोग हैं उनके कल्याण की हम कामना करते हैं, उनके आरोग्य रहने की, उनके वैभव के लिए प्रार्थना करते हैं, उनके घर में सब प्रकार की सुख समृद्धि और धन धान्य पुत्र आदि ऐश्वर्यों से युक्त रहें, हम इस प्रकार की प्रार्थनाएं करते हैं। और माँ के आगे इस प्रकार की की हुई प्रार्थना यज्ञ के माध्यम से पूरे विश्व में कल्याण करती है। एक यज्ञ जो स्मार्त यज्ञ कहे जाते हैं, एक अध्ययन यज्ञ है। अध्ययन यज्ञ क्या होता है कि हम जो पढ़ते हैं वो भी एक यज्ञ है, हम जो पढ़ाते हैं वो भी एक यज्ञ है। और इस प्रकार से हम पढ़ाएं, इस प्रकार से हम स्वयं पढ़ें कि उस जिस विषय को हम पढ़ रहे हैं उसका ठीक प्रकार से हमको अवगति हो जाए और ठीक प्रकार से उस चीज को करें तो अध्ययनम ब्रह्म यज्ञ, पढ़ना जो है ये एक ब्रह्म यज्ञ कहा जाता है। और पितृयज्ञ से तर्पणम, हम जिनकी संतान हैं और जिनकी परंपराओं से हम संतानें चली आ रही हैं, उन पूर्वजों के लिए तर्पण करना, उनके लिए भोजन करवाना, ये पितृयज्ञ कहलाता है।
और देवो होमो, आहुतियों के द्वारा हाथ में चरू लिया और जिस देवता का हमने मंत्र बोला उस देवता के मंत्र के लिए हमने स्वाहा शब्द कह दिया, और वो देव देव देवी यज्ञ है। अर्थात हवन के द्वारा देवताओं को जो हम आहुति पहुंचाते हैं वो होम देव यज्ञ है। देव, उसके बाद देवो होमो बलिर्भूतो, एक बलि यज्ञ होता है। बलि यज्ञ क्या कि कीट पतंगादि जितने भी हैं वो भी हमारे आश्रित हैं, वो कहाँ से खाएंगे, क्या करेंगे, इसलिए हम कीट पतंगादियों को कुछ देना, उनको खाने के लिए कुछ दे देना, वो भी एक यज्ञ कहलाता है। और नृयज्ञोतिथि पूजनम, एक नृयज्ञ होता है। नृयज्ञ क्या होता है? नृ कहते हैं पुरुष को, अतिथि। और नृयज्ञ अतिथि पूजन मतलब फिर हमारे घर में कोई व्यक्ति आ जाता है तो उसका सत्कार हम भली प्रकार से करें, उसका जो भी जलपान करा करके, भोजन करवा करके जो सत्कार उसका करना होता है उसको अतिथि यज्ञ कहलाता है। इस प्रकार यज्ञों के माध्यम से हम प्रतिदिन आगे बढ़ें और यज्ञों में जो कुछ कहा गया है, यज्ञों का जो पुण्य की कहा गया है यज्ञों के द्वारा, वो पुण्य हम सभी लोग अर्जित करें। एक बात मैं आपसे और कहना चाहता हूं कि हर मंत्र के पहले ओम शब्द कहा जाता है और हम सभी बोलते हैं, लेकिन लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि भी हमको पता नहीं होता है कि हम क्या, क्यों, किस लिए हम ऐसा कर रहे हैं। तो ओम ऐसा, ओम इत्येकाक्षरम ब्रह्म, ओम ब्रह्म स्वरूप है। ओम के आ, उ और मा और अर्ध मात्रा भी याद में है, तो ब्रह्मा विष्णु और महेश और निराकार इसमें माना जाता है। तो ब्रह्मा विष्णु और महेश, अकारम चाप्युकारं च मकारं च प्रजापति ब्रह्मा विष्णु रुद्रश्च इत्येते देवतात्रयः। आ, उ और मा जो ओम में अक्षर हैं, ये सारे ब्रह्मा विष्णु और महेश तीनों हैं। और तीन प्रकार के गुण हैं, आप देखते होंगे अंदर तीन पिंडियां हैं, सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण युक्त। सत्वगुण वाली भगवती वैष्णवी सरस्वती, तमोगुण वाली भगवती वैष्णवी और रजोगुण वाली जो है वो ये महाकाली। तो सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण ये तीनों इसमें ओम में निहित है। वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल तीनों समय जो है ये सब वो भी ओम में ही निहित है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ ये सारे आश्रम भी जो है उसी में निहित है। तुरी मात्रा जो है उसमें संन्यास भी आता है। और उसके बाद जागृत, सुषुप्ति और स्वप्न अवस्था भी इसी में है। अर्थात कहने का अभिप्राय यह है कि संसार में जो कुछ भी है वो सारा का सारा इस ओम में निहित है और ओम को ब्रह्मस्वरूप मानना है। ओम निश्चयोद्भूत तत्व जो है वो हमें मिला है, जिस कारण से हम मंत्रों के सबसे पहले ओम शब्द का उच्चारण करते हैं। ओम में इतना सामर्थ्य है कि मंत्र यदि हमसे किसी प्रकार का कोई गलत भी बोला जाएगा तो उसके पहले यदि हम ओम लगाएं तो वो ओम उस गलती को दूर कर देता है और ओम को, उस मंत्र को शुद्ध कर देता है। इसलिए हम ओम लगाते हैं।
हम हवन में स्वाहा करते हैं। स्वाहा करने का मतलब क्या हुआ कि स्वभावते प्राप्नोते अध्वानम इति स्वाहा, जिस मंत्र को हमने बोला और जिस देवता का ध्यान करके उसके बाद स्वाहा की आहुति हम दे देते हैं। स्वाहा का मतलब जिस देवता का मंत्र हमने बोला उस देवता तक ये आहुति जो है वो प्राप्त हो, वहां पर पहुंचे। फिर यज्ञ में विनियोग होते हैं। विनियोग मतलब विनियोग का क्या अर्थ हुआ तो विशेषेण अस्मिन् कर्मणि नियोगः विनियोगः। ये मंत्र जो है हमने इस मंत्र का प्रयोग इस काम के लिए किया है, या इस देवता के लिए किया है। जिस प्रकार की हमारा कोई नुमाइंदा होता है, विधायक होता है, एम पी होता है, हम उसको एक नुमाइंदा बना करके सरकार में भेज देते हैं। और इसी प्रकार हमारा जो मंत्र है, मंत्र का जब हम विनियोग करते हैं तो भाई इस मंत्र ने ये काम करना है, उस देवता से हम प्रार्थना करते हैं, तो ये होता है विनियोग। तो इस प्रकार से स्वाहा, ओम और विनियोग ये अपना विशेष महत्व रखते हैं उन यज्ञ आदियों में भी। अब मैं थोड़ा सा संक्षिप्त रूप से आपसे ये कहूँगा कि इसका ज्ञान होना आवश्यक है। हम सभी नवार्ण मंत्र का जप करते हैं। नवार्ण मंत्र आप सभी जानते हैं, ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा ये विच्चे, ये नौ अक्षर हैं। और ये नौ अक्षर का ही मंत्र क्यों बनाया है, नौ अक्षर ही इसको क्यों कहा गया, नवार्ण मंत्र इसको क्यों कहा गया है, इसमें विशेष थोड़ी सी इसकी पूर्व पीठिका समझें कि जिस दरबार में हम बैठे हुए हैं और इस दरबार में जिन देवियों की हम उपासना कर रहे हैं नवरात्र में, ये नौ ही देवियां हैं। और इस इन देवियों को आराधना करने के लिए नौ अक्षरों का मंत्र है जो ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे से कहा जाता है। उसके बाद आप ये देखेंगे कि नौ का अंक सबसे बड़ा अंक होता है और नौ का अंक अपने आप को कभी भी अलग नहीं करता। नौ के अंक को हम नौ से गुणा करें और बाद में क्या हो जाएगा, उनका यदि जोड़ करेंगे तो नौ अपने आप रहेगा। नौ जो है वो उस अपने मतलब उस उस अपने आप को छोड़ता नहीं है। दो नौ अठारह, आठ और एक नौ हो जाएंगे, तीन नौ सत्ताईस, सात और दो नौ हो जाएंगे। मतलब कहीं पर भी बड़ी से बड़ी संख्या को भी आप नौ से भाग देंगे, अंत में जाकर के उसको जोड़ करेंगे तो वो नौ ही आएंगे। क्यों कि ये नौ का अंक जो है ये निर्विकार है, इसमें कोई किसी प्रकार का विकार नहीं आता, ये अव्यय है, ये व्यय नहीं होता, खर्च नहीं होता है। और ये एक ऐसा ब्रह्म ब्रह्म स्वरूप के अंक है, इसलिए नौ के आगे संख्या है ही नहीं है। नौ की संख्या को प्रायः सब जगह पर बड़ा विशेष महत्व दिया गया है। आप माला करते हैं, माला के कितने दाने होते हैं? एक सौ आठ होते हैं, आठ और एक नौ हो जाते हैं। हम हमारे जरिए कोई बड़े, कोई पूज्य, कोई स्वामी महा जो जो पीठाधीश्वर होते हैं, वहां पर भी एक सौ आठ का बड़ा महत्व है।
और आठ और एक वहां पर भी नौ होते हैं। नौ की संख्या सबके साथ हमारे नवरत्न होते हैं। धन्वंतरी, क्षपण, अमर सिंह, शंकु, बेताल भट्ट, भट भरपर, कालिदास, ये विक्रमादित्य जो है, विक्रमादित्य की सभा के भी नौ ही रत्न थे। हमारे जो हाथों में पहनने वाले जो रत्न हैं वो भी नौ ही हैं। हमारे ग्रह जो हैं बहुत से बहुत ग्रह हैं, असंख्य ग्रह हैं, लेकिन उनमें विशेष रूप से नौ ही ग्रह जो हैं वो हमारे एक जीवन पर प्रभाव डालते हैं। ग्रहों की संख्या। अब इस नवरात्र के अंत में रामनवमी आ रही है, वो भी नवमी की तिथि को ही उन्होंने अपना एक अवतार धारण किया, नवमी को ही उन्होंने जन्म ग्रहण किया। कहने का तात्पर्य यह है कि नौ की संख्या अपने आप में निर्विकार है, अब भी है, उस संख्या को कोई किसी प्रकार का विकार नहीं होता। इसीलिए उस नौ संख्या को लेकर के हमारे ऋषि मुनियों ने सबसे बड़ी संख्या के रूप में हमारे सामने उपस्थित किया। और जो आद्या शक्ति है, जो पूरे संसार की सृजन करता है, ये भगवती जगत जननी जगदम्बा, इसके स्वरूप में मुख्य रूप से नौ ही माने गए हैं। और इन नौ रूपों को ध्यान करने के लिए, भगवती का एक bhajan करने के लिए, उसकी उपासना करने के लिए सबसे अच्छा मंत्र नवार्ण मंत्र, बीज मंत्र जो है वो नवार्ण कहा गया है। ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्ची। ये ऐंग क्या है? ऐंगकारी सृष्टि रूपा, ये सृष्टि स्वरूप, सृष्टि स्वरूप जो है ये ऐंग इसमें बीज है, ये तीनों बीज हैं, ऐंग ह्रीं और क्लीं। ह्रींकारी प्रतिपालिका, ह्रीं बीज जो है ये प्रतिपालक बीज है और पालन करने वाला है। क्लींकारी काम रूपिणी, और क्लीं बीज कृष्ण का भी होता है, क्लीं काम बीज भी है और क्लीं काली का बीज भी है। तो क्लींकारी काम रूपिणी हम सब ये बीज स्वरूप है कि इस बीज इस बीज बीज में सब प्रकार की सृजन की शक्ति है। बीज रूपे नमोस्तुते चामुंडा चंड घाती च, चामुंडा चंड इत्यादि दैत्यों को नाश करने वाली है। यही कार्य वरदायिनी, यही अक्षर जो है ये वरदान को देने वाला है। बिच्चे च अभयदान नित्यम, बिच्चे जो अक्षर है वो अभयदान को देने वाला है। नमस्ते मंत्र रूपिणी, इस प्रकार का मंत्र जिसका है, इस प्रकार के मंत्र की स्वरूप वाली ये भगवती जगत जननी जो है, आपको नमस्ते हो, आपको प्रणाम हो, आपको शत शत बार हमारा प्रणाम हो। हम जीवन में किसी चीज को करें, किसी पूजा को करें, किसी पाठ को करें, उस देवता को अपने गुरुमुख के माध्यम से भली प्रकार से जान लें। इस देवता की उपासना कैसे करनी है, इस देवता का मंत्र कैसे है, इसका शुद्ध उच्चारण किस प्रकार से है, और अपनी पूजा अनुष्ठान जो है आप किस प्रकार से करेंगे। यदि ऐसा उस हिसाब से आप अपनी पूजा को करते हैं, अपने अनुष्ठान को करते हैं, अपने मंत्रों का जप करते हैं, भगवती वैष्णवी जो है आपको पूर्ण रूप से फल देगी।
और इसमें कोई किसी प्रकार की एक शक की बात ही नहीं है। आप एक भगवती को आराधना करने के लिए देवी भागवत पुराण तो है ही, लेकिन एक उसका संक्षिप्त रूप जो है दुर्गा सप्तशती हमारे सामने है। दुर्गा सप्तशती में नाना प्रकार के मंत्र हैं जो आप सबकी, हम सबकी जो इच्छाओं को पूर्ण करने वाले हैं, और उसका हम विशेष प्रकार से उन मंत्रों का प्रयोग करें, उन मंत्रों को भली प्रकार से देखें और देख करके फिर हम देखें कि किस प्रकार से हम आगे बढ़ सकते हैं। शक्ति सब सर्वत्र विद्यमान है। कहा है आधारभूत जगतस्त्वमेका महिस्वरूपेण यतस्थितासि अपान स्वरूप स्थित या त्वयेतत् आप्यायसे कृष्णमलंघ वीर्ये। हे अलंघ वीर्ये, जिसके पराक्रम को, जिसकी ताकत को, जिसके बल को कोई आदमी लांघ नहीं सकता, सबसे बलशाली अलंघ वीर्य ये भगवती बल जगत जननी। आधारभूता जगतस्त्वमेका, ये पूरे संसार की आधारभूत तो ही है, ये पृथ्वी रूप में तो ही स्थित है, जिस जो हम सबका जहां पर आधार बना हुआ है। मही स्वरूपेण यतस्थितासि, मही के स्वरूप में, पृथ्वी के स्वरूप में जो हमारे सामने स्थित हो। अपान स्वरूप स्थित या तो ये तत्, ये जल जो है जिनके जिनसे सब प्राणियों की तृप्ति होती है, जल के रूप में भी आप ही अपने सब लोगों को प्रसन्न करती हो। अपान स्वरूप स्थित या तो ये तत् आप्यायसे कृष्ण अलंघ, हे अलंघ वीर्य, आप सब प्रकार के लोगों को, सब प्रकार के अपने जो भक्त हैं उनको आप आप्यायित करते हैं, प्रसन्न करती हैं। इस प्रकार से आप अपने कार्यों को देखते हुए, भगवती की आराधना करते हुए आप आगे बढ़ेंगे, निश्चित रूप ही आपकी मनोकामनाओं को भगवती पूर्ण करेगी। मैं इस समय अपनी वाणी को विराम देने से पहले आपसे कह दूं कि पुजारी जी Aarti करने वाले हैं। Aarti में कात्यायनी का ध्यान कीजिए और अपनी मनोभिलषित कामनाओं को पूर्ण करने के लिए प्रार्थनाएं करें। और Aarti के बाद जो आप चरणामृत लेते हैं उस चरणामृत का आस्वाद करें और उसके विषय में कल मैं थोड़ी सी बात आपसे कहूंगा कि चरणामृत का महत्व क्या है और किस लिए हम चरणामृत लेते हैं। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूं और उससे पहले एक मंत्र के माध्यम से आप सबको आशीर्वाद दूंगा। ओम द्रविनोदा द्रविणसस्तुरस्य द्रविनोदा सनारस्य प्रयं सतम द्रविनोदा वीरवती मिषन्नो द्रविनोदारास्ते दीर्घमायुः।
स्वस्त्यस्तु ते कुशलमस्तु चिरायुरस्तु गोवायुरस्तु धन धान्य समृद्धिरस्तु ऐश्वर्यमस्तु विजयोस्तु रिपुक्षयोस्तु वंशे सदैव भवताम दुर्गा भक्तिरस्तु। आपके वंश में हमेशा दुर्गा की भक्ति रहे और आप अपने जीवन पथ में अग्रसर हों और सब प्रकार के मंगलदायक कामों को पूर्ण करें। और सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुख भाव भवेत्। धन्यवाद। जोल सत्या जोता वाली माता।
सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।